मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, कार्तिक माह चल रहा है और इसमें हम कुछ प्रयोगों नहीं बल्कि महाप्रयोगों की चर्चा कर रहे हैं। महाप्रयोग इसलिए क्योंकि कार्तिक माह में वैसे भी आराधना का, दान का, पुण्य का एक विशेष महत्व है। स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने गीता में स्वयं कहा है कि मैं यदि मास में से कोई मास हूं तो मैं हूं कार्तिक मास। तो उनका आशीर्वाद तो स्वतः यहां पर है ही। और कुछ ऐसे प्रयोग जो हम कार्तिक माह में यदि करें तो हमें हजारों गुना अधिक लाभ मिलता है। एक ऐसी ही पीड़ा, एक ऐसा ही संकट है तंत्र बाधा। तंत्र बाधा कई बार तो इसकी जो सबसे बड़ी विशेषता है वो ये है कि व्यक्ति को, व्यक्ति विशेष को पता ही नहीं चल पाता कि मैं तंत्र बाधा से पीड़ित हूं। अच्छा, ये उसको पता चल भी जाए तो वो ये पता करने में नाकाम रहता है कि मैं किस प्रकार की तंत्र बाधा से पीड़ित हूं। चलिए, ये भी वो पता लगा ले किसी तरीके से, तो सबसे बड़ा संकट कि अब इसके समाधान के लिए क्या किया जाए। साथियों, चाहे विज्ञान कितनी ही तरक्की कर ले, परंतु जो पारलौकिक शक्तियां हैं उसमें जो नकारात्मक शक्तियां हैं वो भी अपना कार्य करती ही रहेंगी। और ऐसी ही एक शक्ति है तंत्र, जो कि गलत लोगों के द्वारा किसी का बुरा करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। अब इसकी कुछ सबसे सिंपल सी निशानियां यह है कि जो बहुत अच्छा कार्य चल रहा है, जिसमें किसी प्रकार की बुराई की कोई संभावना है ही नहीं, वो अचानक से बुराई उसमें आनी शुरू हो जाती है। जैसे कि मान लीजिए आप कोई व्यापार कर रहे हैं, कई वर्षों से आप व्यापार कर रहे हैं, व्यापार वही है, आप स्वयं वही हैं, परंतु अचानक से लाभ प्राप्ति तो दूर, उस व्यापार में आपको घाटा होना शुरू हो जाता है।
बहुत ही स्मार्ट कोई व्यक्ति है, लोग जिससे सलाह लेने के लिए आते हैं, अचानक से कुछ ऐसा घटित होता है कि वो व्यक्ति पागलपन जैसी हरकतें करने लगता है, मानसिक रोगी हो जाता है। उसको स्वयं ही इस प्रकार के गलत डिसीजन लेता है कि अपने ही पैर पर वो कुल्हाड़ी मारने का कार्य करता है। सब कुछ ठीक है, एक स्त्री जो कि मां बनने के लिए तैयार है पूरी तरीके से, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है, ना फिजिकली ना मेंटली, फिर भी अकारण ही गर्भपात उसका हो जाता है। डॉक्टर भी नाकाम होते हैं, वो कोई सफाई नहीं देते, कोई कारण नहीं देते कि आखिर गर्भपात हुआ तो हुआ क्यों। पति पत्नी के जो रिश्ते हैं वो आपस में बहुत मधुर हैं, एक दूसरे को वो तू भी नहीं कहते, आप कहकर संबोधित करते हैं। फिर अचानक से कुछ ऐसा होता है कि वो एक दूसरे के दुश्मन नहीं बल्कि जानी दुश्मन बन जाते हैं। एक ऐसा घर जिसमें सदैव मधुरता की खुशबू, और उस घर में अचानक से गृह कलेश प्रवेश कर जाए, तो ये सारी जो स्थितियां हैं ये किसी न किसी प्रकार की तंत्र बाधा की तरफ इशारा कर रही हैं। तो साथियों, यदि इस प्रकार की कोई भी स्थिति आपके साथ में भी है, क्योंकि जो पीड़ित व्यक्ति है उसको स्वयं को ये प्रयोग करना है। साथियों, नकारात्मक जो है वो अंधेरा होता है, और अंधेरा चाहे कितना ही घना हो, उसका आयतन, उसका घनत्व कितना ही हो, एक छोटी सी रोशनी की किरण उसको समाप्त कर सकती है। जब एक छोटी सी किरण समाप्त कर सकती है तो फिर पूर्णिमा का तो कहना ही क्या। जी हाँ साथियों, मैं बात कर रहा हूं, ये जो प्रयोग आपको करना है ये कार्तिक पूर्णिमा के दिन करना है, 19 नवंबर को आपको संपन्न करना है। साथियों, कार्तिक पूर्णिमा पर यदि किसी कारणवश आप इसको संपन्न नहीं कर पाए तो फिर आप इसको किसी और पूर्णिमा को करें, करना इसको आपको पूर्णिमा को ही है। पूर्ण रूप से उस तंत्र का उन्मूलन तभी हो पाएगा। दूसरी चीज, आप जिस माला का प्रयोग करेंगे वो यदि आपके पास में अभिमंत्रित और मंत्र चैतन्य युक्त है, रुद्राक्ष की माला इसके लिए सर्वश्रेष्ठ मानी गई है, उसका आप प्रयोग करें। कार्तिक पूर्णिमा जो कि 19 नवंबर को है, संध्या काल के पश्चात आपको करना है, ज्यादा लेट ना हो, संध्या काल के थोड़ी देर बाद में आप इस प्रयोग को प्रारंभ कर दें। मां तुलसी का पौधा आपके घर में होगा, उसके समक्ष बैठ करके एक देशी घी का आपको दिया प्रज्वलित करना है। अब देशी घी जो है वो गौ माता का ही सर्वश्रेष्ठ माना गया है। और इस मंत्र का, जिसका कि मैं अभी आपको जाप बतलाने जा रहा हूं, 111 बार आपको इस मंत्र का जाप करना है। साथियों, मंत्र कुछ इस प्रकार है।
लभेयम ताम शांति परम मुनि भिर्या यधिगता दयाम कृत्वा मे त्ववितर पर शांतिम भवहर। ओम नारायणाय नमः। इसको आपको 108 बार जाप करना है। तंत्र के कई प्रकार होते हैं, न्यूनतम से लेकर के अधिकतम और भीषणतम तंत्र के प्रयोग भी देखे गए हैं। उनमें से किसी भी प्रकार के तंत्र का प्रयोग यदि आप पर किया गया है तो आप इस प्रयोग का लाभ अवश्य लें। और इस प्रयोग की सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि बहुत ही कम ऐसे प्रयोग होते हैं जो एक दिवसीय प्रयोग होते हैं और एक दिन में ही अपना परिणाम प्रदान करते हैं। तो ये उन्हीं में से एक है। आप इसका ज़रूर लाभ लें और तंत्र का अंत अवश्य करें। तो साथियों, इसी प्रकार किसी साधना से सिद्धि तक की एक और यात्रा में आपसे शीघ्र ही भेंट होती है। आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।